नमस्कार, पर्दाफाश देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सोनाली। फर्जी किसानों के हितैषी Rakesh Tikait अब किसानों का मुद्दा खत्म हुआ तो नया मुद्दा शुरू करने पर उतर आए हैं। वो चाहते हैं कि किसी तरह मोदी और योगी सरकार को घेरने का बहाना मिले और मीडिया की फुटेज भी उन्हें मिलती रहे। क्यों? क्योंकि मोदी सरकार और योगी सरकार की आलोचना किए बिना Rakesh Tikait की दुकान नहीं चलती। इसलिए अब पहलवानों के सहारे अपनी नाव चलाने में Rakesh Tikait जुटे हुए हैं। पहलवानों के सपोर्ट के चक्कर में Rakesh Tikait अपनी दुकान चला रहे हैं और एक बार फिर ऐसा ही हुआ दिल्ली में। दिल्ली में संसद भवन का उद्घाटन हुआ और हर देशवासी का सीना गर्व से चौड़ा हो गया, लेकिन कुछ आंदोलन जीवियों को ये भाया नहीं और उनकी पूरी कोशिश थी कि दिल्ली और बॉर्डर पर दंगे किए जाएं। वहीं UP Police ने इसी दंगे फसाद से बचने के लिए टिकैत और बाकी आंदोलन जीवियों को नजरबंद कर दिया। इसलिए टिकैत ने योगी की पुलिस को ललकार दिया। इसके बाद क्या एक्शन हुआ, क्यों टिकैत अभी भी आंदोलन पर अड़े हुए हैं और क्या साबित करने की कोशिश कर रहे हैं, ये बताएंगे। तो चलिए आज फर्जी किसानों के हितैषी टिकैत की पोल खोलते हैं और पर्दाफाश करते हैं इन आंदोलन जीवियों का। आज देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नए संसद भवन का उद्घाटन किया, तो वहीं दूसरी तरफ 23 अप्रैल से जंतर मंतर पर धरने पर बैठे पहलवानों ने ऐलान किया कि आज वो नई संसद के सामने महिला सम्मान पंचायत आयोजित करेगा, जिसमें शामिल होने के लिए कई राज्यों से किसानों ने दिल्ली का रुख किया। वहीं Mahila Samman Mahapanchayat करने को लेकर हरियाणा, राजस्थान, पंजाब से किसान दल के अलावा सभी विपक्षी राजनीतिक पार्टियों की महिला सदस्य नई संसद भवन तक ना पहुंचे, उसको लेकर सभी बॉर्डरों को सील कर दिया गया। टिकरी बॉर्डर पर delhi police, हरियाणा पुलिस और बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स तैनात कर दी गई। दिल्ली बॉर्डर की ओर कूच के ऐलान के बाद भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता Rakesh Tikait ने Uttar Pradesh Police को चेतावनी देते हुए कहा कि स्टेट पुलिस हमें ज्यादा तंग ना करे, क्योंकि हम जरूर जाएंगे, हम रुकेंगे नहीं। अगर हमें यहाँ पर रोका गया तो हम यहीं पर बैठ जाएंगे। साथ ही Rakesh Tikait ने यह भी कहा कि अब किसान दिल्ली बॉर्डर पर ट्रैक्टरों से न जाकर गाड़ियों से जाएंगे। वहीं इस बीच किसान नेता Rakesh Tikait ने आरोप लगाया कि Uttar Pradesh Police संगठन पदाधिकारियों और कार्यकर्ता के घर जाकर उन्हें रोकने का काम कर रही है। Rakesh Tikait ने चेतावनी दी है कि पुलिस ऐसा ना करे, हम एक दिन की संकोचित हम एक दिन की सांकेतिक पंचायत जरूर करेंगे। अगर पुलिस प्रशासन रोकने का काम करेगा तो हम सख्त से सख्त फैसला लेने पर मजबूर हो जाएंगे। उन्होंने चेतावनी दी कि अगर सुबह 10 बजे तक पुलिस नहीं हटाई जाती है तो किसान 11 बजे ट्रैक्टर से जाएंगे और कृषि कानून की तरह ही आंदोलन चलने तक वापस नहीं आएंगे। शामली के सदर कोतवाली क्षेत्र के मेरठ करनाल हाईवे मार्ग पर सीओ सिटी के नेतृत्व में पुलिस ने आज सुबह दिल्ली बॉर्डर पर जा रहे भारतीय किसान यूनियन के एक जत्थे को रोका। करीब 30 गाड़ियों के जत्थे से 100 लोगों के जाने की सूचना मिली थी, जिसके बाद पुलिस ने जिलाध्यक्ष शामली और खाप चौधरियों की गाड़ी को रोक दिया। बता दें कि शामली जनपद के हर हाईवे और चौक चौराहों पर पुलिस तैनात थी। दरअसल आपको बता दें कि Rakesh Tikait का आरोप है कि देर शाम बहुत सी जगह पुलिस बीकेयू कार्यकर्ताओं के घरों पर गई। किसान नेताओं पर यह दबाव बनाया जा रहा है कि वो दिल्ली बॉर्डर पर ना जाए, ऐसा टिकैत का कहना है। लेकिन टिकैत ने आगे कहा कि हमारे हस्तक्षेप के बाद बहुत सी जगह से पुलिस हट गई। टिकैत ने कहा कि हमारा प्रोग्राम है और खाप पंचायतों की कॉल है, जब सब जगह के यहाँ लोग आएंगे, इसलिए स्टेट पुलिस ज्यादा तंग न करे। Rakesh Tikait की माने तो टिकरी में जहां पर बॉर्डर है वहां पर लोग रुकेंगे और delhi police से फिर आगे की वार्तालाप शुरू होगी। टिकैत ने कहा कि हमारा काम एक दिन का तो है नहीं और अगर हम वहां नहीं जाएंगे तो ये इनकी जीत हो जाएगी। अब आपको जरा ये बता दें कि आखिर क्यों Rakesh Tikait एक बार फिर आंदोलन की धमकी दे रहे हैं और इस बार उनकी नई नौटंकी क्या है। दरअसल भारतीय किसान यूनियन ने रविवार को गाजीपुर बॉर्डर में पंचायत करने का फैसला किया था। ये पंचायत जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन कर रहे पहलवानों के सपोर्ट में हुई। रविवार को ही पहलवानों ने संसद तक मार्च करने का फैसला लिया। भारतीय किसान यूनियन ने इस संबंध में एक बयान जारी करते हुए कहा था कि जंतर मंतर पर चल रहे देश के पदक वीर पहलवानों के सपोर्ट में विशाल महिला किसान महापंचायत का आयोजन दिल्ली में 28 मई को होगा। इसीलिए मेरठ मंडल और सहारनपुर मंडल की मासिक पंचायत 28 मई को होगी। दिल्ली यूपी के गाजीपुर बॉर्डर पर यह आयोजित किया जाएगा। 28 मई यानी संसद भवन का उद्घाटन, यानी ये आंदोलन जीवियों ने संसद भवन के उद्घाटन के दिन ही दंगा फसाद करने की प्लानिंग रच दी। क्यों? क्योंकि इन लोगों को सरकार को बदनाम करने का एक तरीका और ढूंढना था। वहीं नजर बंद होने के बाद टिकैत ने UP Police को ही वार्निंग देनी शुरू कर दी। जी हां, उनका कहना था कि UP Police हमें रोकने की कोशिश ना करे, वरना हम एक और बड़ा आंदोलन करेंगे। फिर क्या था, यूपी में योगी सरकार की पुलिस को आंख दिखाना टिकैत को भारी पड़ेगा, क्योंकि किसानों और पहलवानों की आवाज उठाने वाले टिकैत आज 200 करोड़ के मालिक जो है, 2021 में जिन गरीब किसानों के लिए वो आंदोलन कर रहे थे वो सब एक ड्रामा था। क्यों? क्योंकि सरकार को बदनाम जो करना था, वरना 200 करोड़ के मालिक को गरीबों के दुख का कहां एहसास होता है। Rakesh Tikait एक तरफ दिल्ली, पश्चिमी उत्तर प्रदेश से लेकर हरियाणा तक में जाट अस्मिता का मुद्दा उठाकर पहलवानों के आंदोलन को मजबूत कर रहे हैं, तो दूसरी ओर उनके अपने पेशे से बाहर होने के बावजूद उनकी संपत्ति में दिन और दुगनी रात चौगुनी तरक्की हो रही है। Rakesh Tikait की संपत्ति की बात करें तो देश के चार राज्यों में उनकी भारी भरकम संपत्ति है। टिकैत की महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और दिल्ली में 200 करोड़ की संपत्ति है, जो कि मुजफ्फरनगर, ललितपुर, झांसी, लखीमपुर खीरी, बिजनौर, बदायूं, दिल्ली, नोएडा, गाजियाबाद, देहरादून, रुड़की, हरिद्वार और मुंबई में पूरी तरह फैली हुई है। किसानों के हक का दावा कर आए दिन किसानों और पहलवानों को आंदोलन को आग में झोंकने वाले टिकैत के कई बड़े-बड़े कारोबार भी हैं, जिनमें शोरूम, पेट्रोल पंप, ईंट के भट्टे, जमीन आदि है, जिसके चलते उनका बैंक बैलेंस में शून्य की तादाद बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है। केवल इतना ही नहीं, Rakesh Tikait की बेटी इतनी ज्यादा पैसे वाली है कि वो ऑस्ट्रेलिया में ही शादी करके सेटल हो गई है। जब उनके पिता यहाँ देश में किसान आंदोलन के नाम पर अराजकवाद जब जब उनके पिता यहाँ देश में किसान आंदोलन के नाम पर आंदोलन जीवियों का नेतृत्व कर रहे हैं, तो बेटी सीमा टिकैत भी ऑस्ट्रेलिया में खालिस्तानी सपोर्टर्स के साथ किसान आंदोलन को हवा देने के लिए भारतीय दूतावास के सामने नारेबाजी करती दिखी थी। Rakesh Tikait ने अपनी संपत्ति के जरिए अपना पूरा जीवन सेट कर रखा है। उनका ना खेती से सरकार उनका ना खेती से सरोकार रहा है, ना ही किसानी में कोई दिलचस्पी। इसके बावजूद वो केंद्र की तरफ से पारित कृषि कानूनों के मुद्दों पर विरोध प्रदर्शन केवल इसलिए कर रहे थे क्योंकि वो इसमें अपनी सियासत की संभावनाएं देख रहे थे। शायद इसीलिए वो पश्चिमी उत्तर प्रदेश के साथ ही दिल्ली, हरियाणा में जाकर बार-बार जाट की जातियों का मुद्दा उठा रहे थे। फर्जी किसान और असल में करोड़पति Rakesh Tikait की पहले कृषि बिलों के विरोध के जरिए बाकी किसानों की इमेज को धूमिल कर रहे थे और अब पहलवानों के सपोर्ट का नया ड्रामा करके अपनी दुकान चला रहे हैं, क्योंकि यह आंदोलन हिंसा की भेंट चढ़ चुका है। ये ऐसी सिचुएशन है ये ऐसी सिचुएशन की ओर भी ले जा सकता है जहां पहलवानों की वाजिब मांगे भी टिकैत जैसे महत्वाकांक्षी लोगों के कारण नजरअंदाज हो जाएंगी। इसलिए अब वक्त है कि असली पहलवानों को टिकैत की रणनीति समझ जानी चाहिए। याद कीजिए, किसानों के मुद्दों को उठाने वाले Rakesh Tikait भला क्या समझेंगे कि गरीबी क्या होती है। उस किसान आंदोलन में फंडिंग के सबूत भी मिले थे। जी हाँ, किसानों के साथ सिर्फ बैठने का पैसा विपक्ष से Rakesh Tikait को लगातार मिल रहा था।
इसलिए दिल्ली के गाजीपुर बॉर्डर पर धरना प्रदर्शन को वो लीड कर रहे थे। लेकिन इस दौरान भी उनका कारोबार फल फूल रहा था, उनकी करोड़ों की संपत्ति और बढ़ती जा रही थी। बता दें कि हमारा ये कहना नहीं है कि Rakesh Tikait की संपत्ति अवैध है, वो उनकी मेहनत से बनाई हुई संपत्ति हो सकती है, लेकिन क्या किसान आंदोलन का सच यही है कि जो अमीर है वो प्रदर्शन कर रहे हैं और जो गरीब किसान थे वो खेतों में अपना और देश का पेट पालने के लिए दिन रात मेहनत कर रहे थे। जहां एक तरफ Rakesh Tikait खुद को किसान और पहलवान के हक के लिए लड़ने वाला बता रहे हैं, तो दूसरी ओर उसकी आड़ में Rakesh Tikait ने गैर कानूनी रूप से एक हिरण पाल रखा है। बता दें कि भारत में हिरण सहित किसी भी जंगली जानवर को पकड़कर बंद करना एक दंडनीय अपराध है। इसके दोषी को सात साल की सजा या पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना या दोनों हो सकते हैं। ये पूरी कुंडली, जी हाँ, ये पूरे काले कारनामे Rakesh Tikait के सीएम योगी के पास पहुंच चुके हैं और उनके सारे अवैध संपत्ति जो आंदोलन के पैसों से उनको मिली है और खासकर जो यूपी में फैली है, उस पर अब योगी का बुलडोजर चलना तय है। पर्दाफाश में आज के लिए इतना ही। देखते रहिए capital tv uttar pradesh. नमस्कार।